इक्कीसवीं सदी का प्रारंभ, gujarat में आया विनाशकारी भूकंप। बीस हजार से अधिक लोगों की मृत्यु, डेढ़ लाख से अधिक घायल, साढ़े तीन लाख से अधिक घर हुए प्रभावित। भूकंप के अलावा भी gujarat के सामने थी बड़ी चुनौतियां। प्रमुख था जल संकट। हर साल तीन से पांच फीट गिर रहा था भूजल स्तर। सूखे की मार, दूषित पानी और उनसे होती बीमारियां, बढ़ता खेती का खर्च और वीरान होते खेत।
અને હું gujarat રાજ્યના મુખ્યમંત્રી તરીકેના મારા
मुख्यमंत्री श्री narendra modi ने लिया संकल्प, पानी की कमी को मिटाना और gujarat को समृद्ध बनाना, और दिया gujarat को water सिक्योरिटी का एक विजन। पूरी की बहुप्रतीक्षित सरदार सरोवर परियोजना। पानी की समस्या को हल करने के लिए शुरू की सुजलाम सुफलाम योजना। विश्व का सबसे विस्तृत कनाल नेटवर्क बनाया।
એકલી સુજલામ સુફલામ કેનાલ એકવીસ નદીઓને જોડાઈને આવે છે.
दिया बढ़ावा rain water harvesting, artificial recharge, micro irrigation और सोलर पंप को। लाखों चेक डैम और खेत तालाबों का निर्माण। भूजल स्तर हुआ तीन मीटर तक ऊंचा। कृषि क्षेत्र में दिया पर ड्रॉप मोर क्रॉप का मंत्र। gujarat में कृषि विकास दर दस प्रतिशत से अधिक। सूखे कच्छ और सौराष्ट्र तक जल पहुंचाने शुरू हुई पानी पहुंचाने की योजना। मुख्यमंत्री मोदी ने विश्व के सबसे विशाल water ग्रिड का जाल बिछाया। उत्तर gujarat के फ्लोराइड प्रभावित क्षेत्रों में पहुंचाया नल से जल। इस विजन से कि महिलाओं को पानी ढोने की समस्या से मिले मुक्ति, बने वो खुशहाल और सशक्त। और स्थापित किया वास्मो, water and sanitation management organisation. हर गांव में बनाया पानी समिति, महिलाओं के हाथों में सौंप दी पानी की बागडोर और पहुंचाया स्वच्छ जल हर छोर।
ગામો ગામ આ બહેનોની પાણી સમિતિઓ બની અને આજે પાંચ વર્ષ થયા પાણીનો આખે આખો વહીવટ આ મારી માતાઓ બહેનો સંભાળે.
गांव-गांव पेयजल का स्वप्न हुआ साकार। टैंकर और ट्रेन से पीने का पानी पहुंचाना हुआ बंद और अपने दृढ़ संकल्प के साथ बढ़ चले मोदी जी।
मैं नरेंद्र दामोदर दास मोदी।
एक तिहाई देश में होती है कम बरसात। देश के सामाजिक और आर्थिक विकास में पानी की कमी से बाधा ना आए, इसके लिए दिया एक विजन, water सिक्योर नेशन।
सबसे पहले शुरू किया स्वच्छ भारत मिशन, खुले में शौच से मिली मुक्ति। मां गंगा को निर्मल और अविरल बनाने के लिए शुरू की नमामि गंगे परियोजना, मां गंगा हुई निर्मल और अविरल। जन भागीदारी के लिए शुरू किया jal shakti अभियान। पानी के एकीकृत प्रबंधन और दीर्घकालीन सुनिश्चितता के लिए बना jal shakti मंत्रालय। शुरू की अटल भूजल योजना। लेकिन अभी और बढ़ना था इस विजन की गति और स्तर। स्वतंत्रता के बहत्तर वर्ष बाद भी देश के उन्नीस करोड़ ग्रामीण घरों में से सिर्फ तीन करोड़ तेईस लाख घरों तक ही पहुंचता था नल से पेयजल। पंद्रह अगस्त दो हज़ार उन्नीस को प्रधानमंत्री जी ने आरंभ किया jal jeevan mission, यानी दो हज़ार चौबीस तक हर घर तक पहुंचे शुद्ध पेयजल।
jal jeevan mission को लेकर के आगे बढ़ेंगे।
मोदी जी ने गांव के लोगों के हाथ में पानी की व्यवस्था खुद करने की ताकत दी। जल की शुद्धता की जांच के लिए सात लाख से अधिक महिलाओं ने लिया प्रशिक्षण और पच्चीस महीनों के अंदर ही देश के पांच करोड़ घरों तक पहुंचा है नल से स्वच्छ जल। स्कूल और आंगनवाड़ियों तक भी पहुंचा है नल से जल। Mason, plumber, electrician, motor mechanic, operator, fitter, ये मिशन ला रहा है करोड़ों लोगों को रोजगार। Jal jeevan mission के सार्वजनिक डैशबोर्ड पर हर गांव, हर घर की पेयजल स्थिति और वहां दिए जाने वाले पानी की क्वालिटी उपलब्ध है। देश बढ़ा जल सुरक्षा की ओर और दो हज़ार चौबीस तक पहुंचेगा har ghar jal। Jal Jeevan mission.